पिछले दिनों जेके लोन अस्पताल में ऑक्सीजन गैस पाइपलाइन चोरी के मामले में लगभग एक सप्ताह से ज्यादा समय गुजर जाने के बावजूद भी जांच कमेटी द्वारा अभी तक जांच रिपोर्ट अस्पताल अधीक्षक को नहीं सौंपी गई है। हालांकि नयापुरा थाना पुलिस ने भी इस मामले में रिपोर्ट दर्ज करने में समय लगा दिया। जेके लोन अस्पताल अधीक्षक डॉक्टर आशुतोष शर्मा ने बताया कि घटना के बाद चार सदस्यीय जांच कमेटी गठित की थी, लेकिन घटना के प्रत्यक्षदर्शी रहे ठेके के दो कर्मचारियों के वर्तमान में दिल्ली में होने की वजह से बयान लेने में देरी हो रही है। बयान लेने के बाद जल्दी जांच रिपोर्ट मिल जाएगी।